मैं डॉक्टर तरुण सक्सेना सीनियर फिजिशियन हूँ, जो कि अजमेर शहर में मुख्यतः अपनी प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मेरा कार्य क्षेत्र मेडिसिन के विभिन्न फील्डों में, लेकिन डायबिटीज़ मेरा मुख्य इंटरेस्ट का विषय है। मधुमेह यानी डायबिटीज़। डायबिटीज़ आज के समय में पूरी दुनिया में एक महामारी की तरह फैली हुई है। हिंदुस्तान में करीब साढ़े चार करोड़ लोग इस महामारी से पीड़ित हैं, जिसकी संख्या आगामी समय में और ज़्यादा बढ़ने की संभावना है। डायबिटीज़ मुख्यतः दो तरह की होती है, टाइप वन डायबिटीज़ और टाइप टू डायबिटीज़। टाइप वन डायबिटीज़ को हम इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ भी बोलते हैं, जिसमें शरीर में इंसुलिन बनना करीब करीब बंद हो चुका होता है, इसलिए आदमी को इंसुलिन लेने की ही आवश्यकता पड़ती है। आज हमारा मुख्य फोकस या मुख्य डिस्कशन का विषय टाइप टू डायबिटीज़ रहेगा, जो सबसे ज़्यादा फैली हुई है। टाइप टू डायबिटीज़ मेनली खून में जब शर्करा का लेवल एक पर्टिकुलर वैल्यू से ऊपर बढ़ जाता है, तब हम उसको डायबिटीज़ डिक्लेयर करते हैं, जिसमें फास्टिंग ब्लड शुगर का 126 मिलीग्राम परसेंट से ज़्यादा होना, खाना खाने के बाद की शुगर का 140 मिलीग्राम परसेंट से ज़्यादा होना एवं H B A one C का छः परसेंट से ज़्यादा होना डायबिटीज़ को डिक्लेयर करता है। डायबिटीज़ के लक्षण क्या हैं? डायबिटीज़ के लक्षण अधिकांश केसेस में पता नहीं लगते, केवल इंसिडेंटल तरीके से या किसी और बीमारी के इलाज के लिए जब आप जाते हैं तब आपको पता लगता है कि आपके शरीर में डायबिटीज़ या मधुमेह पहले से है। मुख्यतः आदमी अपने कभी दांत निकलवाने गया, नाक कान का इलाज कराने गया या हृदयघात के कारण या पक्षाघात के कारण भर्ती हुआ, तब पता लगता है कि शुगर का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शुगर धीरे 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 जब डेवलप होती है तो बॉडी उस शुगर लेवल को लेकर एक्लिमेटाइज हो जाती है या जो बॉडी का सेट पॉइंट है वो उसी लेवल पे सेट होता जाता है धीरे धीरे। अतः जो पहले के समय माना जाता था कि अत्यधिक पेशाब लगना, अत्यधिक प्यास लगना, बहुत ज़्यादा भूख लगना, वज़न कम होना, ये अधिकांश केसेस में मिलता नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको असामान्य रूप से पेशाब ज़्यादा आ रहा है, ख़ासतौर पे रात में सोने के बाद प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है, वज़न कम हो रहा है, थकान ज़्यादा महसूस हो रही है, कोई घाव आपका भर नहीं रहा है, हाथ पैरों में सुनपना बहुत लंबे समय से बना हुआ है, ऐसी स्थिति में आपको शुगर तुरंत टेस्ट कराना चाहिए। और वैसे भी रूटीन केसेस में 35 वर्ष की आयु के बाद साल में एक बार ब्लड शुगर का टेस्ट अवश्य करवाना चाहिए। शुगर होने अपने आप में ही ब्लड शुगर या डायबिटीज़ अपने आप में एक मेटाबॉलिक परिस्थिति है जो कि आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की का लेवल भी बढ़ा देती है तथा अन्य बहुत सारी चीज़ों के अंदर भी परिवर्तन लाती है जो कि इसके कॉम्प्लिकेशंस या आगे के तकलीफ़ों के लिए उत्तरदायी है।
टाइप टू डायबिटीज़ क्यों होती है, इसको जवाब अभी तक बहुत ज़्यादा स्पष्ट नहीं है, परंतु मोटे तौर पे आनुवंशिक कारण कुछ हद तक रोल या कुछ हद तक काम ज़रूर करता है। अगर आपके परिवार में माता पिता भाई बहन में किसी को डायबिटीज़ है तो आपको डायबिटीज़ होने की संभावना बढ़ जाती है। यद्यपि शोध में पाया गया है कि मोनोजाइगोटिक ट्विंस, यानी एक ही अंडे से अगर दो बच्चे पैदा होते हैं, एक बिल्कुल जो एक शक्ल सूरत में बिल्कुल एक से हों, अगर एक को डायबिटीज़ है तो दूसरे को होने की संभावना तब भी मात्र तीस प्रतिशत होती है। अर्थात सत्तर प्रतिशत कुछ और कारण हैं जो जेनेटिक्स या आनुवंशिकता के अलावा भी काम करते हैं। उन कारणों में मोटापा, शारीरिक श्रम का कम करना या शारीरिक व्यायाम ना करना एवं मानसिक कारण काफ़ी प्रमुख हैं तथा साथ में डाइट का भी रोल इसमें रहता है। सबसे पहले मैं आपको मोटापे के बारे में बताऊंगा। मोटापा दो तरह का हम मानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मोटापा एवं एक्वायर्ड मोटापा। कॉन्स्टिट्यूशनल यानी जन्मजात मोटापा या बनावट से मिलने वाला मोटापा। बनावट से जो मोटापा मिलता है वो प्राय एक सा होता है। इसमें मोटापा शरीर में ऊपर से लेकर नीचे तक पूरी बॉडी के अंदर मोटापा ज़्यादा होता है। ये मोटापा आपका अगर जन्म के समय वज़न ज़्यादा है तो, आपके माता पिता का वज़न ज़्यादा है या उनकी बीएमआई ज़्यादा है तो, अगर आप किसी ऐसी रेस को बिलोंग करते हैं जैसे यूरोपियन रेस रेस है, या मैं अगर अजमेर शहर की बात करूं तो खादिम कम्युनिटी है, ये सब लोगों को जन्मजात या वंशानुगत मोटापा मिला हुआ है। ये मोटापा आपको शुगर को बढ़ाने में कोई ज़्यादा रोल प्ले नहीं करता, इसलिए इस प्रकार के मोटापे को हम बहुत ज़्यादा गंभीरता से नहीं लेते। परंतु दूसरा मोटापा जिसको हम एक्वायर्ड ओबेसिटी कहते हैं, जो बाद में डेवलप होती है, जिसके अंदर मोटापे में को हम टूथपिक ओबेसिटी भी कहते हैं, इसमें पेट आदमी का निकलना बाहर की तरफ निकला हुआ होता है और हाथ पैर पतले होते हैं। ये मोटापा मेटाबॉलिक सिंड्रोम का एक लक्षण है और ये मोटापा डायबिटीज़ को डेवलप करने में प्रथम लेवल का कारण है। इसलिए अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मोटापा है, यानी कि आप एक बार चिकित्सक से सलाह लें, वो कहता है कि आपका मोटापा आपके बनावट के कारण है, आपके परिवार के कारण है, तो आपको इतना भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। परंतु यदि एक्वायर्ड ओबेसिटी है जो कि बाद में डेवलप हुई है और आपको पेट बहुत निकला हुआ है, हाथ पैर पतले हैं, तो ये ओबेसिटी, ये मोटापा आपके शुगर के लिए उत्तरदायी हो सकता है। अब हम डाइट की बात करें तो डाइट में असंतुलित भोजन, मेनली अत्यधिक मात्रा में वसा का सेवन, फाइबर या रेशे का भोजन में कम होना, फास्ट फूड का ज़्यादा मात्रा में सेवन तथा कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट का भोजन में कम होना डायबिटीज़ का एक बड़ा कारण है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट फूड में जाकर शरीर में लैक्टिक एसिड खाने के बाद बनाने में मदद करता है और लैक्टिक एसिड इंसुलिन की सक्रियता को बढ़ाता है। तो अपने को इन सब चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है कि आपके खाने में अत्यधिक वसा ना हो, रेशा खाने में ज़रूर हो।
अब सबसे प्रमुख जिस पे मैं फोकस करना चाहूँगा या ध्यान आकृष्ट करना चाहूँगा, उससे पहले एक बार शारीरिक श्रम के लिए बोलूँगा। शारीरिक श्रम या फिज़िकल एक्सरसाइज आपको ना सिर्फ इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाती है, परंतु डायबिटीज़ को दूर रखने का या डायबिटीज़ आपको हो भी गई है तो उसको कंट्रोल रखने का एक प्रमुख तरीका है। एक्सरसाइज मांसपेशियों में, लिवर में जो इंसुलिन पहुंचता है उसको फटाफट कार्य करने में मदद करती है। इसलिए ये शारीरिक श्रम का आज के समय में कम होना, ख़ास तौर पे बच्चों का शुरू से ही स्कूल और पढ़ाई में ज़्यादा फोकस होना तथा टीवी लैपटॉप में इन्वॉल्व होना अपने आप में इस तरह के से शुगर को डेवलप करने में मदद करता है। सबसे ज़्यादा जिस पे मुझे फोकस करना है वो है मानसिक कारण। मानसिक कारण में सबसे ज़्यादा प्रमुख युवा जनरेशन में डायबिटीज़ डेवलप होने का वो है मानसिक थकान, जिसको अब तक इग्नोर किया गया है, अब तक इसको कभी भी स्पष्ट रूप से देखा नहीं गया, लेकिन ये बहुत प्रमुख कारण है। इसके अलावा मानसिक तनाव, मानसिक तेज़ी, ये तीनों कारण डायबिटीज़ के डेवलप होने में अगर लंबे समय तक बने हुए हैं, दो दिन की थकान या दो दिन का तनाव डायबिटीज़ डेवलप नहीं करता। महीनों तक थकान का रहना, महीनों तक तनाव का रहना या महीनों तक दिमाग में तेज़ी का रहना डायबिटीज़ को डेवलप करता है। मानसिक थकान किस किस किन किन कारणों से होती है? मानसिक थकान आज के समय में अगर हम देखें तो बच्चों को बहुत छोटी उम्र से ही हम लोग कोचिंग में भेज देते हैं। स्कूल के बाद कोचिंग में लगातार पढ़ते रहना, बचे हुए समय में बच्चे अपने आप को मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर और ऐसे कार्यों में व्यस्त रखते हैं जिससे उनका दिमाग ज़्यादा खर्च होता है। दिमाग का खर्चा ज़्यादा करने से दिमाग में एक पदार्थ हमारे होता है जिसको हम बोलते हैं एसिटिलकोलिन। एसिटिलकोलिन एक ऐसा न्यूरोट्रांसमीटर, एक ऐसा पदार्थ है जो ना सिर्फ हमारी मानसिक सक्रियता को बराबर बनाए रखता है, वरन इसके द्वारा नीचे की नाड़ियाँ जो कि हाइपोथैलेमस तक जाती हैं और हाइपोथैलेमस से नीचे जो सिंपैथेटिक नाड़ी जाती है, पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नाड़ी जाती है, उसमें भी बैलेंस बनाए रखने में मदद करता है। साथ ही बच्चों का नींद कम लेना या वयस्कों का भी नींद कम लेना, वो भी एक तरह से मानसिक थकान को बढ़ाता है। तो ये सब कारण मानसिक थकान को बढ़ाते हैं। इसका मैकेनिज्म क्या है, इस किस तरह से इससे शुगर डेवलप होती है, अभी मैं आपको बताऊंगा। मानसिक तनाव, लंबे समय तक मानसिक तनाव का रहना, मानसिक तनाव किसी भी कारण से हो सकता है। आप अगर किसी से ईर्ष्या रखते हैं, अपने ज़िंदगी में बहुत कुछ पाना चाहते हैं, हर समय नेगेटिव दृष्टिकोण रखते हैं कि मेरे साथ कुछ ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, और हर चीज़ में आपका रिस्पॉन्स या जो कहना चाहिए कि किसी भी तरह से आपका जो जवाब होता है वो अगर बहुत एक्साइटेड फॉर्म में होता है, अगर किसी उदाहरण से अगर किसी व्यक्ति की एक कार की चाबी कहीं गिर गई है तो उसको थोड़ा चिंता होना ज़रूरी है, लेकिन दूसरा व्यक्ति उतनी ज़्यादा उसको चिंता में डाल लेगा। तो अगर इस तरह का नेचर आपका है और लंबे समय तक ये नेचर आपका बना रहता है तो ये भी आपको मधुमेह का एक कारण होता है। इसके अतिरिक्त टीवी पे आने वाले विभिन्न सीरियल या विभिन्न नाटक जिसमें पारिवारिक कलह बहुत ज़्यादा दिखाई जाती है, उसको देखने के बाद भी आदमी का मानसिक संतुलन कुछ हद तक बिगड़ता है।
तथा तीसरा है मानसिक तेज़ी। हर काम में व्यग्रता बहुत तेज़ी से करना, एक काम के समाप्त होने से पहले ही अगले काम के लिए सोच लेना, हर समय चिड़चिड़ापन, बहुत हड़बड़ाहट, ये सब भी शुगर को डेवलप करने में लंबे समय तक अगर ये रहते हैं तो एक प्रमुख कारण है। मानसिक स्थिति में मैंने आपसे जैसे कहा, जब आदमी बहुत से मरीज ऐसे आते हैं जो ये कहते हैं साहब मेरी शुगर एक दिन ढाई सौ थी, एक दिन सौ हो गई, एक दिन साढ़े तीन सौ हो गई, जबकि मैं वही खाना करीब करीब खा रहा हूँ, उतनी ही चपाती खा रहा हूँ, उतने ही फल खा रहा हूँ, तो मेरी शुगर में इतना बदलाव क्यों? क्या मेरा पैनक्रियाज एक दिन ठीक हो जाता है? क्या मेरा पैनक्रियाज अगले दिन ख़राब हो जाता है? तब हमें उसे यही समझाना पड़ता है, नहीं पैनक्रियाज नहीं ख़राब होता, ये हमारी मानसिक स्थिति है। अगर आप बहुत ज़्यादा थके हुए हैं तो मैंने जैसे आपको बताया कि आपका ब्रेन में एसिटाइलकोलिन नामक पदार्थ जब फिजियोलॉजिकली या कम हो जाता है तो नीचे की नाड़ियों पर आपका नियंत्रण कम हो जाता है, हाइपोथैलेमस पर नियंत्रण कम होता है, जिससे पैरासिम्पैथेटिक नाड़ी की में कमजोरी आती है और सिंपैथेटिक नाड़ी में तीव्रता आती है। ये सिंपैथेटिक नाड़ी में तीव्रता आपके अल्फ़ा वन रिसेप्टर के द्वारा मांसपेशियों में, लिवर में, फैट टिश्यू के अंदर इंसुलिन के प्रवेश को रोकती है, जिसे हम इंसुलिन रेजिस्टेंस कहते हैं। इसी प्रकार यही नाड़ी की तेज़ी अल्फ़ा टू रिसेप्टर के द्वारा पैनक्रियाज से इंसुलिन के निकलने को या रिलीज़ को प्रभावित करती है और रोकती है और फुल ब्लोन डायबिटीज़ को डेवलप करने में या मधुमेह को डेवलप करने में ये नाड़ी की तीव्रता बहुत रोल प्ले करती है। यह अगर सूक्ष्म रूप से देखें तो आगे जाके सोडियम पोटेशियम पंप की को निष्क्रिय कर देती है और सोडियम पोटेशियम पंप में से पोटेशियम का कोशिकाओं से बाहर आना इंसुलिन की कोशिकाओं में, मांसपेशियों में घुसने के लिए अत्यंत आवश्यक है तथा इंसुलिन रिलीज़ के लिए भी पोटेशियम का कोशिकाओं से आना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम अगर ये देखें तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि मानसिक थकान का एक लेवल हम कम रखें। इसी प्रकार जो स्ट्रेस या तनाव की मैंने बात की, ये भी सिंपैथेटिक नाड़ी या तीव्र करने वाली नाड़ी की तीव्रता को और बढ़ाता है तथा उपरोक्त जो मैंने प्रक्रिया बताई कि किस प्रकार से अल्फ़ा वन और अल्फ़ा वन टू रिसेप्टर्स को उत्तेजित करता है, उसी से ये भी डायबिटीज़ को डेवलप करता है तथा मानसिक तेज़ी भी उसी प्रकार से आपके डायबिटीज़ को डेवलप करती है। यदि हमें डायबिटीज़ के लक्षण हमें दिखाई दे रहे हैं, जिसमें मैंने आपको बताया कि काफ़ी हमें थकान है, पेशाब बार बार आ रहा है, भूख ज़्यादा लग रही है, कमज़ोरी हो रही है, घाव नहीं भर रहा है, तुरंत हमें चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए। वो कुछ जांचें आपकी शुरुआत में करेगा, जिसमें आपके शर्करा का लेवल बिल्कुल भूखे पेट, खाना खाने के दो घंटे बाद की शर्करा टेस्ट करेगा। एक तीन से छः महीने का जो कंट्रोल H B A one C होता है, ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन, वो करेगा।
खून में आपके कोलेस्ट्रॉल की जांच करेगा, एक आपके आँखों की जांच करेगा, गुर्दे के फंक्शन की जांच करेगा और आपके हृदय की भी जांच करेगा। इन सब जांचों को एक बार शुरू में अवश्य कराएं तथा हर छः से नौ महीने के अंदर इनको एक बार कराना आवश्यक है। जिन लोगों का शुगर कंट्रोल अच्छा रहता है वो अपने फास्टिंग पीपी या भूखे पेट और खाना खाने के दो घंटे बाद की शुगर को महीने डेढ़ महीने में अपने चिकित्सक के परामर्श परामर्श अनुसार करवा सकते हैं। पर जिन मरीजों का शुगर कंट्रोल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है या बहुत गड़बड़ करता है, उन लोगों को यही सलाह रहती है हमारी कि अपने पास ग्लूकोमीटर रखें और स्वयं फास्टिंग पीपी लेवल्स को हफ्ते में दो से तीन बार चेक करें तथा दवा का टाइट्रेशन या दवा की डोज सेट करने में चिकित्सक की मदद करें और स्वयं अपनी भी मदद करें। इसके अतिरिक्त अगर आपको लगता है कि आपके अंदर तनाव का कितना लेवल आपके को परेशान कर रहा है, तो इसके लिए एक दो टेस्ट और होते हैं, ईईजी या इलेक्ट्रोएनकेफेलोग्राफी, जो खास सेंटर्स पर ही उपलब्ध है, और इसके अलावा सिंपैथेटिक स्किन रिस्पॉन्स। इन दोनों टेस्ट को देख करके आपको निश्चित तौर पर पता लग जाता है कि आपके अंदर स्ट्रेस लेवल या दिमाग की थकान का लेवल कितना ज़्यादा है। अगर आपको इसका पता लगता है तो आपके डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में, इन फैक्टर्स को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी और आपके शुगर लेवल्स ठीक रहेंगे। डायबिटीज़ की मुख्य कॉम्प्लिकेशंस में आँखों की रोशनी का जाना, गुर्दे का ख़राब हो जाना, हृदयघात पड़ना, लकवा हो जाना, घाव का न भरना, कानों में सुनाई का कम हो जाना इत्यादि हैं। अतः मैं अब आज का अपना ये स्पीच अभी थोड़ी सी देर विराम दूंगा और इसके बाद मैं आपको अगले अंक में आपको इस मधुमेह से निपटने के लिए दवाइयाँ एवं विपश्यना तकनीक, जो कि मधुमेह से निपटने के लिए एक अचूक अस्त्र है, उसके बारे में विस्तार से बताऊंगा। धन्यवाद।